Hey guys, welcome all, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Unacademy के इस पावन प्लेटफॉर्म पर। जल्दी से आ जाओ सारे बच्चे, ठीक है। मैं शुरू करने जा रहा हूं आज आपका Chloroplast का अल्ट्रा स्ट्रक्चर, ठीक है। इससे पहले वाले क्लास में मैंने आप लोगों को बता दिया था प्लास्टिड्स के बारे में, कितने तरह के प्लास्टिड्स होते हैं, ठीक है बच्चों। देखो, इससे पहले वाली क्लास में मैंने आपको बता दिया था बच्चे कि कितने तरह के प्लास्टिड होते हैं, ठीक है, ये सारी चीज़ें बता दी थी। प्लास्टिड का तीन तरह का बताया मैंने आपको, ल्यूकोप्लास्ट, ठीक है, Chloroplast और कौन सा बताया था आपको, क्रोमोप्लास्ट, ठीक है बच्चे। कई बार आप देखते हो कि मिर्चा जो होता है ना, मिर्चा, ठीक है, ऐसे मान लो कि ये मिर्चा है, मिर्चा जो है बच्चे वो पहले किस कलर का होता है, ग्रीन कलर का होता है, आप जानते ही हो, ठीक है। मैंने आपको बताया था ना ये कैसे किस कलर का होता है, ये ग्रीन कलर का होता है। तो ये किसकी वजह से है, ये आपका Chloroplast की वजह से है, ठीक है। फिर बाद में क्या होता है बच्चे, ये जो मिर्चा है वो रेड कलर का हो जाता है, ठीक है। ये बाद में ये मिर्चा जो है बच्चे वो किस कलर का हो जाता है, ये रेड कलर का हो जाता है, क्लियर है। तो ये किसकी वजह से हो रहा है रेड कलर, ये हो रहा है यानी कि जो Chloroplast है वो ट्रांसफॉर्म हो गया किसमें, क्रोमोप्लास्ट में, ठीक है बच्चे, ये क्रोमोप्लास्ट में ट्रांसफॉर्म हो गया है। तो आप सभी का बच्चों बहुत बहुत स्वागत है NEET Pro पे। NEET Pro जो है वो Unacademy का नंबर वन चैनल है, ठीक है। Unacademy इंडिया का लार्जेस्ट ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म है, इसमें टॉप एजुकेटर्स हैं, क्वालिटी कंटेंट हाई है, ग्रेटर लर्निंग एक्सपीरियंस है, यानी कि आपको हर तरह से बेनिफिट पहुंचा रहा है Unacademy, ठीक है। मैं हूं Mayur Dubey, ये है मेरी फोटो। मैंने एमएससी बायोटेक्नोलॉजी किया है जामिया हमदर्द न्यू दिल्ली से, 2016 का बच्चे मैं पास आउट हूँ। मैं मेंटर हूँ सेवरल थाउजेंड नीट एस्पायरेंट्स का, एक्सपीरियंस प्रोफेसर हूँ मैं बॉटनी का बच्चे, क्योंकि मैंने कोटा, दिल्ली और जयपुर के टॉप इंस्टीट्यूट्स में ऑलरेडी वर्क किया हुआ है, ठीक है। कोटा, दिल्ली और जयपुर के टॉप इंस्टीट्यूट्स में मैं वर्क कर चुका हूँ। मेरे जो नोट्स है बच्चे, जो मैं आपको पढ़ाऊंगा, ठीक है, वो आपको क्रिस्टल क्लियर होगा, ये मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी दे रहा हूँ, ठीक है। और आपको बेस्ट नोट्स प्रोवाइड करूंगा, बेस्ट एग्जाम्पल दूंगा, क्लियर है। देखो आपको क्या करना है, सबसे पहले Unacademy का लर्निंग ऐप आपको डाउनलोड करना है बच्चे, इसे डाउनलोड करो, इंस्टॉल करो, ठीक है। इसमें आपको दिखेगा neet ug कैटेगरी, ठीक है, neet ug कैटेगरी दिखेगा आपको। इस neet ug कैटेगरी को आपको सेलेक्ट करना है बच्चे, अपना रजिस्ट्रेशन करो और फिर आपको इसमें दो तरह का Subscription दिखेगा, प्लस प्लस आइकॉनिक Subscription, ठीक है। इन दोनों ही Subscription में आपको थर्टी आवर्स का लाइव सेशन हर दिन मिलेगा।
स्ट्रक्चर्ड कोर्स इंग्लिश और हिंदी में अवेलेबल है बच्चे इसमें, और 63 से ऊपर टॉप एजुकेटर्स ऑलरेडी इसमें पढ़ा रहे हैं, और न्यू कोर्सेज जो है वो हर महीने पब्लिश होता रहता है इसमें, ठीक है। अगर हम बात करें बच्चे प्लस Subscription की, ठीक है, जो प्लस Subscription है इसमें आपका डेली लाइव क्लासेस चलता रहता है, ठीक है, जिसमें आप चैट कर सकते हो अपने एजुकेटर के साथ, एंगेज हो सकते हो आप डिस्कशन पार्ट में, अपने डाउट्स पूछ सकते हो और आंसर पूलिंग जो है वो ऑनगोइंग क्लास में होता रहता है, ठीक है बच्चे। अब देखो अगर स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज की बात करें हम लोग, ठीक है, अगर हम लोग स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज की बात करें तो आपका देखो यहाँ पे आपका जो स्ट्रक्चर्ड कोर्स है वो हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही अवेलेबल है। जो भी आपका मैं शुरू करूंगा बच्चे वो बेसिक से स्टार्ट होगा और जाएगा आपका ये एडवांस लेवल तक, ठीक है। यानी कि जो बच्चे एवरेज स्टूडेंट हैं, ठीक है, उनको भी हंड्रेड परसेंट यहाँ पे समझ में आएगा। जो बच्चे बिलो एवरेज हैं उनको भी हंड्रेड परसेंट समझ में आएगा, और जो बच्चे एबव एवरेज स्टूडेंट हैं उनको भी हंड्रेड परसेंट समझ में आएगा, ठीक है। यानी कि मैं जो वर्क कर रहा हूँ ये सभी के लिए यहाँ पे वर्क कर रहा हूँ, ठीक है, ताकि सभी को बेनिफिट मिले। क्लियर है? अब देखो बच्चे यहाँ पे है आपका लाइव टेस्ट और क्विजेस, ठीक है, लाइव टेस्ट और क्विजेस होते रहते हैं, आप इसमें एक बार पार्टिसिपेट करिए। क्लियर है? इसमें पार्टिसिपेट करो बच्चे, लाइव टेस्ट और क्विजेस होते रहते हैं, इसमें आप पार्टिसिपेट करो और आपको यहाँ पे आपका मॉक टेस्ट लिया जाएगा, क्विजेस लिया जाएगा और फिर डिटेल्ड एनालिसिस होगा आपके परफॉर्मेंस का कि आपने कैसा परफॉर्म किया है, ठीक है। अगर Unlimited Access की बात करें तो Unlimited Access बच्चे आपने अगर एक Subscription ले लिया है तो सारे लाइव क्लासेस देख लोगे आप, सारे रिकॉर्डेड कोर्सेज को देख लोगे, आपको कहीं पे भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। क्लियर है? क्लियर है बच्चे? चलो एक बार मैं चेक कर लेता हूं कि मैं सही चल रहा हूं ना, आप लोगों को मैं विजिबल हूं क्लियरली, ठीक है, यस I am visible बच्चे, चलो बहुत अच्छी बात है। हाँ अब देखो मैं आपको ये सारी चीजें बता चुका हूं, ठीक है, प्लास्टिड वगैरह के बारे में बता चुका था। थोड़ा सा पहले मैं आइकॉनिक के बारे में डिस्कस कर लेता हूं। देखो ये जो आइकॉनिक Subscription है, ठीक है बच्चे, ये जो आपका आइकॉनिक Subscription है इसमें आपको मिलता है पर्सनल कोच, ठीक है, इसमें आपको मिलता है बच्चे पर्सनल कोच, ठीक है, ये जो आइकॉनिक Subscription है इसमें आपको मिलता है बच्चे पर्सनल कोच। पर्सनल कोच क्या करेगा, आपके प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी को बताएगा, यानी कि आपको कैसे तैयारी करना है अपने नीट एग्जाम के लिए, कैसे आप टाइम मैनेजमेंट करोगे, कैसे अपना क्या नाम है, कैसे तैयारी करोगे, आपकी प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी क्या होगी, ये आपको पर्सनल कोच गाइड करता है। क्लियर है? अब स्टडी प्लानर क्या करेगा बच्चे, स्टडी प्लानर आपका प्लान करेगा स्टडी, ठीक है, कि आपको कैसे पढ़ाई करना है, फिजिक्स को कितना टाइम देना है, केमिस्ट्री को कितना टाइम देना है, बॉटनी को कितना टाइम देना है, जूलॉजी को कितना टाइम देना है, तो ये क्या है, ये स्टडी प्लानर बताएगा।
साथ ही साथ आपको वीकली बेसिस पे, ठीक है, वीकली बेसिस बताया जाएगा कि आपने कितना प्रोग्रेस किया है, ठीक है। मान लो कि इस वीक आपने इतना प्रोग्रेस किया, ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट वीक आपने इतना प्रोग्रेस किया, फिर से आप डाउन हो गए, ठीक है, तो आपका प्रोग्रेस क्या है ये सारी चीजें आपको बताई जाएगी। क्लियर है, और वो भी इन डेप्थ, ठीक है बच्चे। अगर हम लोग टेस्ट एनालिसिस की बात करें, टेस्ट एनालिसिस जो होता है आपका यहाँ पे इन डेप्थ हो रहा है टेस्ट एनालिसिस, ठीक है, यानी कि जो भी आपका टाइम मैनेजमेंट है, ठीक है, जो भी आपका टाइम मैनेजमेंट है उसको मैनेज किया जाएगा, और जितना भी आपका एग्जाम अप्रोच है बच्चे, ठीक है, वो सब कुछ आपको बताया जाएगा, कैसे आपको अपने आप को इम्प्रूव करना है, कैसे अपने टाइम मैनेजमेंट करना है, ये सारी चीज़ें आपको डिटेल्ड बताई जाएंगी, ठीक है, पर्सनल कोच के द्वारा। अब देखो जितना भी बेनिफिट है प्लस का बच्चे, ठीक है, प्लस का जितना भी बेनिफिट है, इसमें जो लाइव क्लासेस चलते रहते हैं, टॉप एजुकेटर्स जो हैं बच्चे, और मॉक टेस्ट और क्विजेस जो होते रहते हैं, इसमें पार्टिसिपेट जरूर करो क्योंकि ये आपको बहुत बेनिफिट दे सकता है। अब देखो यहाँ पे आपका आ गया है ये प्लस का पार्ट। प्लस के पार्ट में क्या होगा, आपका इंडिया के बेस्ट एजुकेटर्स मिल जाएंगे आपको, इंटरेक्टिव लाइव क्लासेस होती रहती हैं, स्ट्रक्चर्ड कोर्स और पीडीएफ भी आपको मिल जाएगा बच्चे, और लाइव टेस्ट और क्विजेस होते रहते हैं, इसमें पार्टिसिपेट करो। और सेम जो प्लस का पार्ट है, ये जो प्लस का पार्ट है बच्चे, ये ऑलरेडी प्रेजेंट है किसमें, आइकॉनिक में। देखो आइकॉनिक में भी आपको इंडिया के बेस्ट एजुकेटर्स मिल रहे हैं, ठीक है, सेम चीज, इंटरेक्टिव लाइव क्लासेस मिल रही हैं, और इधर भी आपकी इंटरेक्टिव लाइव क्लासेस थी, स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज था, स्ट्रक्चर्ड कोर्स इसमें भी था, पीडीएफ भी इसमें है, इसमें भी पीडीएफ है आपका, ठीक है, लाइव टेस्ट और क्विजेस इसमें भी है, और लाइव टेस्ट और क्विजेस इसमें भी है। तो डिफरेंस क्या है, डिफरेंस बच्चे इसमें अलग से ऐड कर दिया गया है आइकॉनिक में, पर्सनल कोच, ठीक है, इस, इस, इसमें आपका अलग से क्या ऐड कर दिया गया है, पर्सनल कोच। साथ ही साथ आपको यहाँ पे मिल रहा है स्टडी प्लानर, एक्सपर्ट गाइडलाइंस मिल रही हैं, टेस्ट एनालिसिस आपकी इन डेप्थ हो रही है। अब देखो यहाँ पे मैं आप लोगों को बता देता हूँ, ये है आपका आइकॉनिक का पार्ट, ठीक है। आइकॉनिक के पार्ट में बच्चे हमेशा ध्यान रखना, जब भी, भी Subscription लेने जाओ नीचे पूछता है हैव अ रेफरल कोड, ठीक है, आप सीधे बोल देना yes I have a referral code, ठीक है, क्योंकि आ, आपका, आपके पास कौन सा रेफरल कोड है, आपके पास रेफरल कोड है MD100। MD मतलब हो गया Mayur Dubey, 100 मतलब ये 100% वर्क करेगा, सीधे आपको 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है बच्चे। तो हमेशा ध्यान रखो कि सोते जागते हंसते खेलते, ठीक है, आपको बस एक ही कोड याद रखना है, कौन सा, MD100। Clear है, जिससे भी मिलो उससे यही बोलो MD100, वो जरूर पूछेगा बच्चे MD100 क्या है, ठीक है। तो आप क्या बोलोगे, कि ये MD100 कोड है मयूर सर का, इसे आप यूज़ कर सकते हैं Unacademy के प्लेटफॉर्म पे, आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। क्लियर है? या फिर आपके जो नाती पोता या फिर बच्चे हैं, ठीक है, किसी से भी कोई भी अगर तैयारी कर रहा है और किसी भी एग्जाम का, आपका अड़ोसी पड़ोसी किसी भी एग्जाम का तैयारी कर रहा हो, चाहे आईएएस हो, चाहे पीसीएस हो, चाहे बैंक पीओ हो, ठीक है, या फिर आपका नीट एग्जाम हो या नेट एग्जाम हो, ठीक है, कोई भी एग्जाम हो, अगर Unacademy से वो तैयारी कर रहा है तो अगर वो मेरा कोड यूज करता है बच्चे, उसको श्योरली टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा ही मिलेगा। ठीक है बच्चे। <coughs> अब देखो, अब मैं आप लोगों को दिखा देता हूं। देखो ये है आपका सिक्स मंथ का Subscription प्लान, ठीक है। सिक्स मंथ का जो Subscription है वो पड़ेगा आपको थर्टी फोर थाउजेंड टू हंड्रेड। देखो मैंने आपको बताया था ना बच्चे कि जब आपका आपने ए, क्या हुआ Subscription लेने के लिए गए, ठीक है, Unacademy के प्लेटफॉर्म पे, अब वहां पे आपसे पूछेगा हैव अ रेफरल कोड, आपने क्या किया, मेरा कोड पुट कर दिया, ठीक है, yes you have a referral code, ठीक है, कौन सा, M D hundred, M D hundred referral code आपने पुट कर दिया, सीधे आपको क्या मिल गया, टेन परसेंट ऑफ, और आप सीधे मेरे अंडर में आ गए। क्लियर है बच्चे, आप सीधे मेरे अंडर में आ गए। तो आप इसको फॉलो करो। उसके बाद फिर आपको टेन परसेंट ऑफ होने के बाद बच्चे ये प्राइस लिखा गया है, ठीक है, टेन परसेंट ऑफ होने के बाद ये प्राइस लिखा गया है। तो देखो सिक्स मंथ का जो Subscription प्लान है वो होगा आपका थर्टी फोर थाउजेंड टू हंड्रेड का, और जो ट्वेल्व मंथ्स का Subscription प्लान है बच्चे वो है फिफ्टी एट थाउजेंड फाइव हंड्रेड का। जो ट्वेंटी फोर मंथ्स का प्लान है बच्चे वो है नाइन्टी थाउजेंड रुपीज का, ठीक है। चलो अब देखो यहाँ पर है आपका प्लस Subscription, ठीक है, ये हो गया बच्चे आपका प्लस Subscription। प्लस Subscription में क्या होगा, प्लस में बच्चे इसमें भी आप ये रेफरल कोड मेरा यूज कर सकते हो। मेरा रेफरल कोड क्या है प्लस के लिए, ये है मेरा M D hundred referral code, ठीक है। आपने क्या किया, यहाँ पे M D hundred referral code मेरा लगाया, आपको सीधे टेन परसेंट का ऑफ मिल गया, ठीक है। उसके बाद आपको ये प्राइस पड़ रहा है, ठीक है, टेन परसेंट बच्चे ऑफ होने के बाद आपको ये प्राइस पड़ रहा है। अगर वन मंथ का Subscription देखे बच्चे तो आपको ये पड़ेगा सिक्सटी थ्री हंड्रेड का। अगर थ्री मंथ्स का Subscription प्लान देखे बच्चे तो आपको पड़ेगा ये fifteen thousand seven hundred and fifty का। और अगर हम लोग सिक्स मंथ का देखें तो आपको ये पड़ जाएगा ट्वेंटी फाइव थाउजेंड टू हंड्रेड का। अगर ट्वेल्व मंथ्स का देखे बच्चे तो आपको ये पड़ जाएगा thirty four thousand six hundred and fifty का। अगर ट्वेंटी फोर मंथ्स का देखे बच्चे तो फिफ्टी थाउजेंड फोर हंड्रेड का पड़ेगा। क्लियर है? ई एम आई पे भी अवेलेबल है, आप चाहो तो twenty one hundred rupees per month दे करके ले सकते हो बच्चे, और इसमें ट्वेंटी एट हंड्रेड आप दे सकते करके पर मंथ ले सकते हो। तो आपके पास हर तरह का ऑप्शन है।
अगर देखो बच्चे, अगर आप कंफ्यूज हो कि सर मैं कौन सा Subscription लूँ, मुझे समझ में नहीं आ रहा है, मैं, अ, मुझे समझ में नहीं आ रहा है सर मैं कैसा Subscription लूँ, कौन सा Subscription लूँ, तो मैं आप लोगों को एक बार फिर से बता दे रहा हूँ आपको क्या करना है। आपको जाना है बच्चे टेलीग्राम ऐप पे, ठीक है, आपको जाना है बच्चे टेलीग्राम ऐप पे, वहां पे आपको सर्च करना है टेलीग्राम ऐप पे at the rate Mayur Dubey NEET, ठीक है। टेलीग्राम ऐप पे जाना बच्चे, आपको सर्च करना है यहाँ पे at the rate Mayur Dubey NEET, ठीक है। ये आप टेलीग्राम ऐप पे जाके सर्च कर लो, क्योंकि अगर आपने ये सर्च कर लिया है, ठीक है, at the rate Mayur Dubey NEET, ये आपने सर्च कर लिया बच्चे, ठीक है, तो आपको एक ग्रुप दिखेगा Unacademy Mayur Dubey के नाम से, ठीक है। पहला जो ग्रुप दिखेगा वो Unacademy Mayur Dubey के नाम से दिखेगा, और उसको जाकर के तुरंत ज्वाइन कर लो, इसे जाकर के तुरंत ज्वाइन कर लो। क्यों? क्योंकि यहाँ पे मेरी क्लासेस का आपको लिंक मिल जाएगा डायरेक्टली, ठीक है। क्लास कब होने वाली है मेरी, सारे नोटिफिकेशंस यहाँ पे आ जाते हैं, ठीक है। यहाँ पे आपको लिंक मिल जाएगा। मैं आपको बॉटनी के डाउट्स बता दूंगा बच्चे, बॉटनी के आपको मैं नोट्स प्रोवाइड कर दूंगा जो भी मैं पढ़ाऊंगा, ठीक है। और साथ ही साथ, और बच्चे साथ ही साथ मैं आप लोगों को एज अ मेंटर यहाँ पे गाइड करूंगा, ठीक है। मैं एज अ मेंटर यहाँ पे गाइड करूंगा और आपको बता दूंगा कि आपको कैसे तैयारी करना है, क्लियर है। मेंटर गाइड करूंगा और आपको बता दूंगा मैं कि कैसे आपको तैयारी करना है, ठीक है। अगर मान लो कि अगर आप कंफ्यूज हो कि सर मैं आइकॉनिक लूं कि प्लस लूं, आप कंफ्यूज हो सर मुझे समझ में नहीं आ रहा है इन दोनों में से क्या लूं मैं, तब भी, भी आप मुझसे आराम से पूछ सकते हो, क्योंकि हर बच्चे का कंडीशन अलग होता है, सिचुएशन अलग होता है, ठीक है। तो उसके हिसाब से आप मुझसे अगर बात करोगे बच्चे तो मैं आपको बता दूंगा, श्योरली रिप्लाई दूंगा, ठीक है। तो जल्दी से सारे बच्चे ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि आपके लिए ये शायद दिवाली गिफ्ट हो सकता है आपका तैयारी, क्लियर है। <clears throat> चलो बहुत अच्छी बात है। ये हमारे कुछ टॉप एजुकेटर्स हैं, आप इनसे भी पढ़ सकते हो, ये भी पढ़ाते हैं, ठीक है। और ये भी हमारे टॉप एजुकेटर्स हैं, आप इनसे भी पढ़ सकते हो बच्चे। अब चलो हम शुरू कर देते हैं बच्चे। देखो क-, इससे पहले वाली क्लास में मैंने आपको cell के बारे में पढ़ा दिया था, the unit of life, ठीक है। इसमें आपको मैंने डबल मेम्ब्रेन सिस्टम के बारे में बताया था। डबल मेम्ब्रेन सिस्टम तीन तरह का बताया था मैंने, ठीक है, जिसमें आ गया आपका chloroplast, माइटोकॉन्ड्रिया और न्यूक्लियस, ठीक है। अब देखो अगर 2015 में देखें तो आपका ये 4 क्वेश्चन आया हुआ है, 2016 में देखें तो 5 क्वेश्चन आया हुआ है, 2017 में देखें तो बच्चे 4 क्वेश्चन आया हुआ है, 2018 में देखें तो 4 क्वेश्चन आया हुआ है, 2019 में अगर देखें तो बच्चे आपका 5 क्वेश्चन आया हुआ है, 2020 में आपका 6 क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है। कोई भी चैप्टर स्टार्ट करो बच्चे, उसका सबसे पहले वेटेज देख लो कि उसका क्या वेटेज है, ठीक है। तो आपका 2021 में, ठीक है, 2021 में आपका 4 से 6 क्वेश्चन आने के पूरे के पूरे चांसेस हैं, क्लियर है। और मैंने आपको ये पढ़ा चुका हूं, प्लास्टिड भी मैंने पढ़ा दिया है, टाइप्स ऑफ प्लास्टिड भी पढ़ा दिया है, ठीक है। आज मुझे chloroplast के बारे में पढ़ाना है आपको, क्लियर है। तो मैं अल्ट्रा स्ट्रक्चर बताऊंगा आपका, chloroplast से शुरू करता हूं बच्चे, ठीक है। सारे बच्चे ध्यान से सुनेंगे, मैं chloroplast का यहां से शुरू करने जा रहा हूं, ठीक है बच्चे।
चलो बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही बढ़िया। हरे कृष्णा। चलो बच्चे अब देखो Chloroplast जो है, ठीक है, Chloroplast टर्म किसने दिया था? Chloroplast जो टर्म है बच्चे, Chloroplast जो टर्म है ये दिया था आपका शिम्फर ने। Chloroplast टर्म किसने दिया था? शिम्फर ने दिया था, ठीक है। अगर हम लोग शेप देखें, ठीक है बच्चे, अगर हम लोग शेप के बारे में बात करें, शेप जो होता है in the case of lower plants, अगर हम लोग लोअर प्लांट्स के शेप के बारे में देखें, in the case of, in the case of lower plants, ठीक है, लोअर प्लांट्स के बारे में देखें, ठीक है, सच एज क्या, सच एज एल्गी, एल्गी के बारे में अगर हम लोग देख रहे हैं तो, ठीक है, और स्पेशली कौन सा एल्गी, स्पेशली ग्रीन एल्गी, ठीक है, स्पेशली ग्रीन एल्गी, ठीक है। तो there is a great variation, यहाँ पे क्या होता है बच्चे, वेरिएशन होता है, ठीक है, यहाँ पे क्या होता है आपका वेरिएशन होता है बच्चों, क्लियर है। <coughs> यहाँ पे आपका बच्चे वेरिएशन होता है। वेरिएशन किसके सेंस में, यानी कि अगर मान लो, ठीक है, कि यहाँ पे आपका है, अगर हम लोग स्पाइरोगायरा में देखें, ठीक है, अगर हम लोग देखें बच्चे स्पाइरोगायरा में, इन स्पाइरोगायरा, स्पाइरोगायरा में ये जो होता है बच्चे रिबन शेप्ड होता है, ठीक है, स्पाइरोगायरा में क्या होता है, ये रिबन शेप्ड होता है, ठीक है, रिबन शेप्ड Chloroplast होता है स्पाइरो-, स्पाइरोगायरा में, ठीक है बच्चे। <clears throat> और ये हो गया आपका ट्विस्टेड, ठीक है, ये ट्विस्टेड हो गया, क्लियर है। अब देखो अगर हम लोग क्लेमाइडोमोनास की बात करें, ठीक है, अगर हम लोग बच्चे क्लेमाइडोमोनास की बात करें, ठीक है, अगर हम लोग क्लेमाइडोमोनास की बात करें तो आपको यहाँ पे मिल जाएगा cup shaped, cup shape chloroplast मिल जाएगा यहाँ पे, क्लियर है, कप शेप्ड के आपको Chloroplast मिल जाएगा। अगर बच्चे हम लोग यूलोथ्रिक्स की बात करें, ठीक है, अगर हम लोग यूलोथ्रिक्स की बात करें, ठीक है, यूलोथ्रिक्स की बात करें तो यहाँ पे बच्चे आपको मिल जाएगा कॉलर शेप्ड, ठीक है, कॉलर शेप्ड Chloroplast मिल जाएगा यहाँ पे, ठीक है। अगर हम लोग बच्चे जिग्निमा को की बात करें, ठीक है, जिग्निमा की अगर बात करें तो जिग्निमा में कैसा Chloroplast होता है, जिग्निमा में आपका होता है बच्चे स्टार शेप्ड Chloroplast प्रेजेंट होता है, ठीक है, कैसा Chloroplast प्रेजेंट होता है, स्टार शेप्ड Chloroplast, ठीक है। अगर बच्चे हम लोग यूडोगोनियम की बात करें, ठीक है, किसकी बात करें, ऊडोगोनियम की बात करें, तो आपका यहाँ पे कैसा Chloroplast प्रेजेंट होगा, रेटिकुलेट, ठीक है, यहाँ पे कैसा Chloroplast प्रेजेंट होगा बच्चे आपका, रेटिकुलेट शेप्ड Chloroplast, ठीक है, रेटिकुलेट शेप्ड Chloroplast आपका यहाँ पे प्रेजेंट होता है। अब देखो in case of higher plant shape of chloroplast can be spheroid.
ठीक है बच्चे, ये तो, तो हो गया था, ये तो हो गया बच्चे आपका लोअर प्लांट्स का, ठीक है, लोअर प्लांट्स का हो गया, ठीक है। अब हम लोग हायर प्लांट्स की बात कर लेते हैं, ठीक है। अब शेप जो है वो हायर प्लांट्स की बात कर लेते हैं। हायर प्लांट्स में जो शेप होता है बच्चे वो कई तरह का होता है, ठीक है। पहला हो गया आपका स्फीरॉइड, स्फीयर टाइप, ठीक है, स्फीरॉइड टाइप। ओवाइड होता है शेप, ओवाइड भी होता है शेप, डिस्क शेप भी होता है बच्चे, ठीक है, डिस्क शेप्ड भी होता है, ठीक है। या फिर हम लोग बोल सकते हैं लेंस शेप्ड, क्या बोल सकते हैं, लेंस शेप्ड भी बोल सकते हैं, क्लियर है। ये जो बच्चे डिस्क शेप्ड या फिर लेंस शेप्ड होता है ये आपका मोस्ट कॉमन टाइप होता है। क्या होता है, ये आपका मोस्ट कॉमन होता है, क्लियर है, मोस्ट कॉमन शेप होता है ये, ठीक है बच्चे, इन हायर प्लांट्स। <clears throat> हरे कृष्णा। अगर बच्चे हम लोग डायमेंशन की बात करें, ठीक है, अगर हम लोग बच्चे बात करें डायमेंशन की, ठीक है, डायमेंशन के आधार पे इसका जो लेंथ होगा बच्चे, डायमेंशन के आधार पे जो इसका लेंथ होगा वो कितना होगा, वो होगा आपका five to ten micrometer. Dimension के आधार पे कितना होगा लेंथ, फाइव टू टेन माइक्रोमीटर। अगर बच्चे हम लोग विड्थ देखें डायमेंशन के आधार पे तो विड्थ होगा आपका टू टू फोर माइक्रोमीटर, ठीक है बच्चे। अब आ जाते हैं बच्चे हम लोग अल्ट्रा स्ट्रक्चर पे Chloroplast के, ठीक है, Chloroplast का अल्ट्रा स्ट्रक्चर देख लेते हैं। मैंने शायद आप लोगों को बना के अभी तक के दिखाया नहीं है, ठीक है, मैं फर्स्ट टाइम आपका बनाने जा रहा हूं, तो ये ध्यान से देखना। ये देखो बच्चे, मैंने ये Chloroplast का स्ट्रक्चर बनाने जा रहा हूं। हरे कृष्णा।
ठीक है, तो देखते जाओ, ये स्ट्रक्चर मैं बना रहा हूँ बच्चे, उसके बाद फिर अभी मैं लेबलिंग जब करूँगा तो आपको सब कुछ दिखाऊंगा कैसे क्या हो रहा है, ठीक है। स्ट्रक्चर अभी मैं बना रहा हूँ, इसके बाद फिर मैं जब लेबलिंग करूँगा तो आपको सब कुछ बताऊंगा कि कैसे क्या हो रहा है। हरे कृष्णा। चलो अब मैं आप लोगों को बना के दिखा देता हूँ बच्चे, ठीक है। चलो अब मैं लेबलिंग कर देता हूँ, ठीक है। अब मैं लेबलिंग कर देता हूँ एक बार। ये देखो सबसे ऊपर की तरफ जो होता है बच्चे, सबसे ऊपर की तरफ जो होता है इसको हम लोग बोलते हैं आउटर मेम्ब्रेन। इसको क्या बोल दोगे आप लोग? आउटर मेम्ब्रेन, ठीक है। उसके नीचे क्या हो गया बच्चे? इनर मेम्ब्रेन। ये क्या हो गया आपका? इनर मेम्ब्रेन, ठीक है। ये जो आउटर मेम्ब्रेन है बच्चे, इसमें आपके पोरिन्स प्रेजेंट होते हैं, इसमें आपके पोरिन्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। लेकिन जो इनर मेम्ब्रेन होता है बच्चे, इसमें आपका पोरिन्स क्या होता है? एब्सेंट होता है। पोरिन्स क्या होता है बच्चे? एब्सेंट होता है, क्लियर है। और ये बना होता है आपका आउटर और inner membrane lipid bilayer plus proteins का, ठीक है। ये किसका बना होता है बच्चे? लिपिड बाईलेयर प्लस प्रोटीन का बना होता है, ठीक है। अब देखो इसके अंदर जो स्पेस होता है इसको हम लोग बोलते हैं बच्चे पेरीप्लास्टिडियल स्पेस। क्या बोलेंगे इसको हम लोग? पेरीप्लास्टिडियल स्पेस, क्लियर है। ये क्या हो गया बच्चे आपका, इसे हम लोग बोल देते हैं डीएनए। डीएनए कैसा होगा, ये डबल स्टैंडर्ड होगा बच्चे, सर्कुलर, ठीक है, double standard circular DNA, clear है। ये हो गया बच्चे आपका लिपिड ड्रॉपलेट्स, ठीक है, इसको हम लोग क्या बोल देंगे, लिपिड, इसको हम लोग बोल देंगे बच्चे लिपिड ड्रॉपलेट्स, लिपिड ड्रॉपलेट्स, ठीक है। ये आपका हो गया बच्चे राइबोसोम, ये हो गया बच्चे आपका राइबोसोम, ठीक है। अब देखो ये राइबोसोम भी मैंने बना दिया, लिपिड ड्रॉपलेट भी बना दिया, डीएनए भी बना दिया है आपका, ठीक है, राइबोसोम भी बना दिया है। अब मैं यहाँ पे बना देता हूँ स्टार्च ग्रैन्यूल, ठीक है, ये मैंने बना दिया बच्चे स्टार्च ग्रैन्यूल, ठीक है, स्टार्च ग्रैन्यूल बना दिया मैंने। अब इधर ध्यान से देखना बच्चे, ये जो पोर्शन है, ठीक है, ये पूरा जो पोर्शन है इसको हम लोग क्या बोल देते हैं, ग्रैनम। इसको क्या बोल दोगे आप लोग, ग्रैनम, ठीक है। जैसे मैट्रिक्स होता है ना, तो इसमें हम लोग इसको क्या बोल देते हैं, मैट्रिक्स को स्ट्रोमा बोल देते हैं, ठीक है। ये क्या हो गया आपका स्ट्रोमा, ये जो ग्राउंड सब्सटेंस है, ठीक है, ये हो गया आपका स्ट्रोमा रीजन। अब देखो बच्चे, एक जो ग्रैनम है इसमें आपके टोटल 20 से 50, इसमें आपके 20 से 50 थैलाक्वाइड डिस्क होते हैं, ठीक है, 20 से 50 आपके थैलाक्वाइड डिस्क होते हैं, क्लियर है, 20 से 50 थैलाक्वाइड डिस्क होते हैं, ठीक है। अब देखो अगर हम लोग एक की बात करें, ये जो अगर हम इसकी बात करते हैं बच्चे, तो इसको हम लोग बोल देते हैं ग्राना थैलाक्वाइड। क्या बोल देते हैं हम लोग, ग्राना थैलाक्वाइड, ठीक है। अगर बच्चे हम लोग इसकी बात करें, ये जो बड़ा वाला है इसकी बात करें, तो इसको हम लोग क्या बोल देंगे, इसको क्या बोल देंगे बच्चे, ये जो बड़े वाले हैं, ठीक है, इन दोनों को क्या बोल देंगे हम लोग, स्ट्रोमा थैलाक्वाइड। इसको क्या बोल दोगे आप लोग, स्ट्रोमा थैलाक्वाइड, ठीक है, स्ट्रोमा थैलाक्वाइड बोल सकते हैं हम लोग इसको, या फिर बोल सकते हैं बच्चे स्ट्रोमल लैमेली, स्ट्रोमल लैमेली बोल सकते हैं इसको हम लोग, या फिर बच्चे बोल सकते हैं हम लोग फ्रेट मेम्ब्रेन्स। क्या बोल सकते हैं, फ्रेट मेम्ब्रेन, ठीक है, फ्रेट मेम्ब्रेन्स, ठीक है। अगर हम इन दोनों को ऐड कर दें, ठीक है, ये क्या हो गया पार्ट, ग्राना थैलाक्वाइड और स्ट्रोमा थैलाक्वाइड, ये थैलाक्वाइड के पार्ट हो गए, क्लियर है। ये आपका किसके पार्ट हो गए, थैलाक्वाइड के पार्ट हो गए। अगर बच्चे हम लोग इसकी सिर्फ बात करें, स्ट्रोमा थैलाक्वाइड, स्ट्रोमा थैलाक्वाइड की अगर बात करें तो स्ट्रोमा थैलाक्वाइड में आप सभी जानते हो कि पी एस सेकेंड यानी कि क्या हो गया, पी सिक्स एटी, ठीक है बच्चे, P S second P six eighty and N A D P reductase, and NADP reductase, ठीक है। ये क्या होता है बच्चे, यहाँ पे ये एब्सेंट होता है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको लिख लेना कहीं, ठीक है। यहाँ पे आपका पी एस सेकेंड और एनएडीपी रिडक्टेज क्या होते हैं, एब्सेंट होते हैं। अगर बच्चे हम लोग बात करें इसमें अंदर की पार्ट की, ठीक है, ये जो अंदर का पार्ट है, ठीक है, जैसे कि आपका ये ग्रैना हो गया, ग्रैना के अंदर जो स्पेस होता है, इस स्पेस को क्या बोलते हैं हम लोग, ग्रैना के अंदर जो स्पेस होता है बच्चे, स्पेस इन ग्रैना, उसको हम लोग क्या बोल देंगे, लॉक्यूलस। क्या बोल देंगे बच्चे हम लोग इसको, लॉक्यूलस। क्लियर है। और जो आपका स्ट्रोमल लैमली में जो स्पेस होता है बच्चे, अगर हम लोग ये जो स्ट्रोमल लैमली है इसमें जो स्पेस है इसको क्या बोल देंगे, इस स्पेस को क्या बोल दोगे आप लोग, इस स्पेस को हम लोग बोल देते हैं स्पेस इन स्ट्रोमल थैलाक्वाइड। इसको क्या बोल दोगे आप लोग, फ्रेट चैनल्स। क्या बोल दोगे बच्चे इसको आप लोग, फ्रेट चैनल्स। क्लियर है। तो ये तो है आपका अल्ट्रा स्ट्रक्चर ऑफ Chloroplast, ठीक है बच्चे, ये आपका अल्ट्रा स्ट्रक्चर ऑफ Chloroplast है। आ रहा है समझ में आप लोगों को? कमेंट बॉक्स में लिखो जरा, समझ में आ रहा है आप लोगों को? कमेंट बॉक्स में लिखो जल्दी से, कमेंट बॉक्स में वाई लिखो जल्दी से। अगर समझ में आ रहा है तो कमेंट बॉक्स में बच्चे वाई लिखो, अगर समझ में नहीं आ रहा है तो एन लिखो, ठीक है। अगर आपको समझ में आ रहा है कमेंट बॉक्स पे तो वाई लिखो, अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो एन लिखो जल्दी से। चलो बहुत ही बढ़िया। अब देखो बच्चे, ये है आपका स्ट्रक्चर, ठीक है। ये जो मैंने नेट से स्ट्रक्चर निकाला है, ठीक है, इस स्ट्रक्चर को देखो, यहाँ पे आपको ये दिख रहा है आउटर मेम्ब्रेन, क्लियर है। यहाँ पे आपको दिख रहा है ना आउटर मेम्ब्रेन ऊपर की तरफ, ये देखो आउटर मेम्ब्रेन हो गया। फिर क्या हो गया बच्चे, यहाँ पे इनर मेम्ब्रेन हो गया, ठीक है। ये क्या बना रहे हैं आपका, एक तरह से मेम्ब्रेन के इन्वेलप को बना रहे हैं। अब देखो यहाँ पे हो गया आपका ribosome, this is the stroma lamellae, ये क्या हो गया बच्चे आपका स्ट्रोमा लैमेली हो गया। ये हो गया आपका ग्रैनम, ठीक है, इसको बोल दिया हम लोग ग्रैनम। और ये हो गया आपका जेनेटिक मटेरियल, इसको हम लोग क्या बोल देंगे, जेनेटिक मटेरियल, ठीक है। और ये हो गया बच्चे स्टार्च ग्रेन, ठीक है, स्टार्च ग्रेन हो गया। और ये हो गया आपका थैलाक्वाइड, कौन सा थैलाक्वाइड, ग्रैना थैलाक्वाइड, ठीक है। चलो ये तो था एक आपका जनरल स्ट्रक्चर। अब मैं आप लोगों को कुछ और बताना चाहता हूँ बच्चे, जो आपका ये ध्यान से सुनना, जो मैं बताने जा रहा हूँ इसको ध्यान से सुनना, ठीक है बच्चे। ये सब ध्यान से सुनो। देखो जो आपका आउटर मेम्ब्रेन होता है, ठीक है, ये जो इन्वेलप पार्ट में यानी कि जो आउटर मेम्ब्रेन होता है उसमें आपकी परमिएबिलिटी जो होती है कैसी होती है, हाई होती है। आउटर मेम्ब्रेन में परमिएबिलिटी कैसी होती है बच्चे, हाई होती है। और इनर में, में परमिएबिलिटी कैसी होती है, लो होती है। क्लियर है। तो देखो जो आपका आउटर मेम्ब्रेन है और इधर मैंने बना दिया आपका इनर मेम्ब्रेन, ठीक है। आउटर मेम्ब्रेन में बच्चे, ठीक है, आउटर मेम्ब्रेन की परमिएबिलिटी हाई होती है, ठीक है, और जो इनर मेम्ब्रेन की परमिएबिलिटी होती है इसकी परमिएबिलिटी लो होगी। क्योंकि क्यों, ठीक है, क्योंकि ये सेलेक्टिवली परमिएबल है। ये कैसा है बच्चे, ये सेलेक्टिवली परमिएबल है, यानी कि सेलेक्ट करके ही भेजता है। क्लियर है। अब देखो इनर जो पार्ट होता है Chloroplast का वो बना होता है दो चीजों का, ठीक है। पहला क्या हो गया स्टोमा, दूसरा हो गया बच्चे थैलाक्वाइड, ठीक है। तो अब ये ध्यान से देख लो, मैं आप लोगों को एक चीज और बता देता हूं। हाँ, अब ये देखो बच्चे, जो Chloroplast होता है, ठीक है, जो Chloroplast होता है इसमें दो पार्ट होता है, ठीक है। पहला पार्ट क्या हो गया बच्चे, पहला पार्ट हो गया आपका फ्लूइड पार्ट, पहला पार्ट क्या हो गया आपका फ्लूइड पार्ट, और दूसरा पार्ट क्या हो गया बच्चे, दूसरा पार्ट हो गया आपका मेम्ब्रेनस पार्ट। दूसरा पार्ट क्या हो गया बच्चे आपका मेम्ब्रेनस पार्ट, ठीक है। जो लाइट रिएक्शन होता है, ठीक है, वो आपका देखो जो फ्लूइड पार्ट होता है बच्चे वो क्या होता है, वो होता है आपका स्टोमा रीजन। फ्लूइड पार्ट को हम लोग क्या बोलते हैं बच्चे, स्टोमा बोलते हैं। लेकिन जो मेम्ब्रेनस पार्ट होता है बच्चे वो क्या होता है आपका, मेम्ब्रेनस पार्ट क्या होता है, मेम्ब्रेनस पार्ट में आ जाता है आपका स्ट्रोमल थैलाक्वाइड। क्या आ जाता है, स्ट्रोमल थैलाक्वाइड प्लस स्टोमा के साथ साथ, स्ट्रोमल थैलाक्वाइड के साथ साथ क्या हो रहा जाएगा, ग्रैना थैलाक्वाइड प्लस क्या आ जाएगा बच्चे, ग्रैना थैलाक्वाइड, ठीक है। तो स्ट्रोमल थैलाक्वाइड प्लस ग्रैनल थैलाक्वाइड, ये दो चीजें आ गई आपका मेम्ब्रेनस पार्ट में, ठीक है। अब देखो यहाँ पे बच्चे आपका होता है लाइट रिएक्शन, यहाँ पे क्या होता है आपका लाइट रिएक्शन होता है, ठीक है। और ये जो आपका स्टोमा होता है यहाँ पे होता है आपका डार्क रिएक्शन। स्टोमा में क्या होता है बच्चे, आपका स्टोमा में होता है डार्क रिएक्शन, ठीक है। अब देखो डार्क रिएक्शन में क्या लिखना है, डार्क रिएक्शन में बच्चे fluid part also involve DNA RNA proteins, ठीक है। इसमें जो आपका फ्लूइड पार्ट होता है वो इन्वॉल्व करता है, fluid part also involve DNA RNA proteins राइबोसोम्स, ठीक है, डीएनए, आरएनए, प्रोटीन्स, राइबोसोम्स, और क्या आ जाएगा आपका enzymes for CO2 fixation, enzymes for CO2 fixation, ठीक है। और साथ ही साथ आपका स्टार्च ग्रैन्यूल्स भी यहाँ पे पाए जाते हैं बच्चे, स्टार्च ग्रैन्यूल्स भी पाए जाते हैं। और आपका क्या पाया जाता है, लिपिड ड्रॉपलेट्स, ठीक है बच्चे। अब देखो मैं आपको एक चीज और बताता हूं कैसे आप याद रखो कि डार्क रिएक्शन कहाँ पे होता है और लाइट रिएक्शन कहाँ पे होता है। आपने एलजी की टीवी देखी है बच्चे घर पे, ठीक है, अपने घर पे नहीं देखा हो, कभी दुकान में देखा है ना एलजी की टीवी, तो देखो क्या लिखा रहता है, एलजी, यानी कि लाइट रिएक्शन कहाँ पे हो रहा है, ग्रैना में, ठीक है। लाइट रिएक्शन कहाँ पे हो रहा है बच्चे, ग्रैना में हो रहा है, ठीक है। चलो तो ग्रैनम में आ जाएगा आपका ये सब थैलाकॉइड, तो वहीं पे आ रहा है आपका स्ट्रोमा थैलाकॉइड और ग्रैना थैलाकॉइड, ठीक है। अब देखो, अब एक चीज और आपको लोगों को बताता हूं मैं, एक चीज और बताता हूं, ये ध्यान से सुनो। जो फोटो सिस्टम है, ठीक है, अगर हम लोग बात करें बच्चे फोटो सिस्टम की, ठीक है, फोटो सिस्टम की अगर बात करें, और यहाँ पे एक बात कर लेते हैं हम लोग लोकेशन की, फोटो सिस्टम प्लस लोकेशन, ठीक है। इसमें जो पहला पार्ट होगा बच्चे ये होगा आपका पी एस सेकेंड, ठीक है, पी एस सेकेंड होगा। पी एस सेकेंड में क्या आ जाएगा आपका, पी एस सेकेंड में आ जाएगा बच्चे P six eighty, P S second में क्या आ जाएगा पी सिक्स एटी, ठीक है। पी सिक्स एटी में आपका आ जाएगा बच्चे एप्रेस्ड रीजन, ठीक है, इसमें क्या आ जाएगा आपका appressed region of grana thylakoid, इसमें क्या आ जाएगा बच्चे appressed region of grana thylakoid, clear है इतना। और अगर हम लोग पी एस फर्स्ट की बात करें, अगर बच्चे हम लोग पी एस फर्स्ट की बात करें तो इसमें आ जाएगा आपका पी सेवन हंड्रेड, ठीक है, पी सेवन हंड्रेड आ जाएगा यहाँ पे। इस पे हम लोग बोलते हैं बच्चे नॉन एप्रेस्ड रीजन, इस पे क्या बोल दोगे आप लोग, non appressed region of, non appressed region of grana and grana and stroma thylakoid, non appressed region of grana and stroma thylakoid, यानी कि जो पी एस सेकेंड है, ठीक है, वो सिर्फ आपका एप्रेस्ड रीजन में प्रेजेंट होता है ग्राना थैलाकॉइड के, और जो बच्चे पी एस फर्स्ट है वो नॉन एप्रेस रीजन में प्रेजेंट होता है ग्राना और स्ट्रोमा थैलाकॉइड के। अब ये आपका एप्रेस्ड और नॉन एप्रेस्ड रीजन क्या है, ये देखो ध्यान से, मैं बना के दिखा देता हूं आप लोगों को, तो बना के दिखा देता हूं बच्चों।
अब देखो बच्चे, ये मैंने एक स्ट्रक्चर बनाया है, ठीक है, थैलाक्वाइड का। इसका देखो ध्यान से देखना, इस स्ट्रक्चर में बच्चे ये जो पोर्शन है, ठीक है, ये जो पोर्शन है ये किसकी तरफ एक्सपोज है, ये किसकी तरफ एक्सपोज है, स्ट्रोमा की तरफ एक्सपोज है। स्ट्रोमा की तरफ क्या है बच्चे, ये एक्सपोज है, ठीक है। तो इसको हम लोग क्या बोल देंगे एक तरह से, नॉन एप्रेस्ड। इसको क्या बोल देंगे बच्चे आप लोग, non appressed region of, non appressed region of, non appressed region of thylakoid, ठीक है। अब देखो ये एक्सपोज पार्ट है, ठीक है, और यहाँ पे जो नॉन एप्रेस्ड रीजन होता है, यहाँ पे आपका P S first, P S first यानी कि पी सेवन हंड्रेड जो होता है वो प्रेजेंट होता है, ठीक है बच्चे। अब देखो यहाँ पे है आपका ये, ये क्या है, ये अंदर की तरफ पार्ट है। देखो ये जो रीजन है, ये जो मैं दिखा रहा हूँ, ये जो रीजन है बच्चे, ये एक्सपोज नहीं है स्ट्रोमा की तरफ, तो इस रीजन, तो इस रीजन को क्या बोलोगे आप लोग, एप्रेस्ड रीजन, ठीक है। ये एप्रेस्ड रीजन हो गया, नॉट एक्सपोज्ड टू स्ट्रोमा।
not expose towards stroma region, ठीक है बच्चे। और जो एप्रेस रीजन होता है, ठीक है, एप्रेस रीजन जो होता है बच्चे, यहाँ पे आपका पी एस सेकेंड प्रेजेंट होता है। क्या प्रेजेंट होता है? पी एस सेकेंड, ठीक है, यानी कि पी सिक्स एट्टी प्रेजेंट होता है। क्लियर है इतना? ठीक है बच्चे। अब देखो ये हो गया आपका ग्राना थैलाक्वाइड, ये मैंने बना दिया है आपका ग्राना थैलाक्वाइड, ठीक है। ग्राना थैलाक्वाइड में मैंने आपको बताया था ना बच्चे, ग्राना थैलाक्वाइड में क्या क्या आ जाएगा आपका? ग्राना थैलाक्वाइड में आ जाएगा आपका पी एस फर्स्ट और क्या आ जाएगा बच्चे? पी एस सेकेंड, ठीक है, पी एस फर्स्ट और पी एस सेकेंड आ गया ग्राना थैलाक्वाइड में, ठीक है। और जो आपका बच्चे ये जो स्ट्रोमा थैलाक्वाइड है, ठीक है, और इसको मैंने क्या बोला था, देखो ये भी आपका नॉन एप्रेस रीजन हो गया, ये भी आपका क्या हो गया, नॉन एप्रेस रीजन हो गया, ठीक है, एक्सपोज पार्ट, यानी कि इसमें क्या प्रेजेंट होगा, इसमें सिर्फ आपका पी एस फर्स्ट प्रेजेंट होगा। क्लियर है, एक्सपोज पार्ट में। और जो अंदर की तरफ पार्ट है, अंदर की तरफ जो पार्ट है बच्चे, यहाँ वाला और यहाँ वाला, यहाँ पे क्या प्रेजेंट होगा, यहाँ पे आपका एप्रेस रीजन प्रेजेंट होगा। क्लियर है। अब देखो ये हो गया बच्चे आपका स्ट्रोमा थैलाक्वाइड, इसको क्या, क्या बोलेंगे हम लोग, स्ट्रोमा थैलाक्वाइड बोलेंगे, ठीक है। इसमें आपका पी एस फर्स्ट प्रेजेंट होता है। स्ट्रोमा थैलाक्वाइड में क्या प्रेजेंट होता है बच्चे, P S first. P S first क्या करेगा, यहाँ पे आपका आ गया पी एस सेकेंड, ठीक है, यहाँ पे बच्चे पी एस फर्स्ट प्रेजेंट होता है, यानी कि पी सेवन हंड्रेड प्रेजेंट होता है, ठीक है। और यहाँ पे बच्चे आपका पी एस सेकेंड यानी कि P six eighty plus N A D P reductase, N A D P reductase, ठीक है बच्चे, ये क्या होते हैं यहाँ पे, ये एब्सेंट होते हैं। क्लियर है इतना, इतना क्लियर है बच्चे? कमेंट बॉक्स में बताओ अगर समझ में आ रहा है इतना आपको तो कमेंट बॉक्स में बताओ। अगर इतना क्लियर है बच्चे तो आप कमेंट बॉक्स में जरा लिखो, वाई लिख दो कमेंट बॉक्स पे। अगर इतना क्लियर है आपका तो कमेंट बॉक्स पे जरा वाई लिख दो। अगर बच्चे इतना क्लियर है तो कमेंट बॉक्स पे जरा वाई लिख दो, ठीक है। <clears throat> चलो अब मैं आप लोगों को बता देता हूं बच्चे, ध्यान से सुनना, ठीक है। इफ इन द chloroplast, ठीक है, इफ इन द chloroplast, ठीक है, chloroplast के अंदर, ठीक है बच्चे, अगर आपका ग्रैना प्रेजेंट है, if in the chloroplast grana present, ठीक है, ग्रैना अगर प्रेजेंट है बच्चे तो ये कैसा हो जाएगा chloroplast, ग्रैनल chloroplast हो जाएगा, ठीक है। कैसा chloroplast हो जाएगा बच्चे, ग्रैनल chloroplast हो जाएगा। क्लियर है। अगर आपका chloroplast के अंदर बच्चे, अगर आपका chloroplast के अंदर ग्रैना एब्सेंट है, अगर chloroplast के अंदर क्या है, ग्रैना एब्सेंट है, ठीक है, तो इसको हम लोग क्या बोल देंगे, ए ग्रैनल chloroplast. क्या बोल दोगे बच्चे आप, ए ग्रैनल Chloroplast, ठीक है, क्लियर है, समझ में आ रहा है बच्चे? अब देखो ये जो आपका एक ग्रैनल Chloroplast है, ठीक है, जहां पे ग्रैना एब्सेंट है, ये कहाँ कहाँ पाया जाता है? ये आपको मिलता है बच्चे ग्रीन एल्गी में। ये कहाँ पाया जाता है बच्चे? Seen in green algae, green algae में मिलता है, ठीक है। और साथ ही साथ एंजियोस्पर्मिक सी फोर प्लांट्स में मिलता है, ठीक है, इन एंजियोस्पर्मिक सी फोर प्लांट्स, ठीक है बच्चे, C four plants leaf, leaf में, ठीक है बच्चे। अब लीफ में कहाँ पे बच्चे? लीफ में आपका सी फोर प्लांट के बंडल शीट सेल्स में, बीएससी में, ठीक है, बंडल शीट सेल्स में ये मिलता है एक ग्रैनल Chloroplast. और rest of the chloroplast है ग्रैनल Chloroplast, और जितने भी Chloroplast हो गए बच्चे उसमें क्या हो गया आपका ग्रैनल Chloroplast हो गया, ठीक है। कैसे आपका एग्जाम्पल इसमें क्या लिख देंगे हम लोग, इसमें लिख देंगे हम लोग present in bryo, pterido, gymno and angiosperms, ठीक है बच्चे। तो ये इसमें क्या होगा आपका एक तरह से एक ग्रैनल Chloroplast चल रहा है, क्लियर है बच्चे। अब देखो आपको एक चीज और मैं बता देता हूं, अगर बच्चे हम लोग फंक्शन की बात करें, चलो फंक्शन की अभी बाद में बात करते हैं, उससे पहले कुछ और बात कर लेते हैं, ठीक है। मान लो कि मैंने एक, एक थैला, ग्रैना थैलाकॉइड को निकाल लिया, ठीक है, एक मैंने थैलाकॉइड का इंटरनल व्यू देख रहा हूँ, थैलाकॉइड, ठीक है, इसका मैं क्या देने देखने जा रहा हूँ, इंटरनल व्यू देखने जा रहा हूँ, ठीक है। ये देखो इस तरह से दिखेगा, ठीक है बच्चे, ये देखो ये मैंने बना दिया इंटरनल व्यू ऑफ थैलाकॉइड, ठीक है, इंटरनल व्यू बना दिया ना मेरे मैंने। अब देखो मैंने क्या किया बच्चे, एक थैलाकॉइड लिया, उसको बीच से क्या किया, कट कर दिया, ठीक है। जब कट कर दिया तो उसमें देखो दिख रहा है क्वांटासोम्स, ठीक है, यहाँ पे आपको दिखेंगे बच्चे क्वांटासोम्स, मैं दूसरे कलर से दिखा रहा हूँ, ठीक है। देखो यहाँ पे आपको दिखेगा, यहाँ पे बच्चे आपको दिखेगा, मतलब कि दिख रहा है, ये क्या हो गया बच्चे आपका, ये, ये हो गया आपका क्वांटासोम्स, क्या हो गया बच्चे, क्वांटासोम्स, ठीक है। यानी कि जो एक Chloroplast होता है, ठीक है, अगर हम बात करें, अगर बच्चे हम लोग एग्जैक्टली जो बात करें तो देखो फोटोसिंथेटिक यूनिट जो होता है प्रेजेंट ऑन थैलाकॉइड मेम्ब्रेन, ठीक है, and are made up of 250 to 400 pigment molecules called photo, called, ठीक है, ध्यान से सुनो, फोटोसिंथेटिक यूनिट, ठीक है, पीएसयू, पीएसयू को हम लोग क्या बोल रहे हैं, फोटोसिंथेटिक यूनिट बोल रहे हैं, ठीक है, फोटोसिंथेटिक यूनिट बोल रहे हैं। और फोटोसिंथेटिक यूनिट है क्या, फोटोसिंथेटिक यूनिट है बच्चे क्वांटासोम्स, ठीक है, क्या है बच्चे, क्वांटासोम्स। अगर एक थैलाक्वाइड मेम्ब्रेन की बात करें, ठीक है, अगर हम लोग थैलाक्वाइड मेम्ब्रेन की बात करें बच्चे, तो उसमें आपका कम से कम ढाई सौ से चार सौ क्वांटासोम्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। ये क्या हो गया, ये हो गया बच्चे आपका क्वांटासोम, ठीक है। ये एक को अगर हम देखें तो ये क्या हो गया आपका क्वांटासोम हो गया। तो इसमें ढाई सौ से चार सौ क्वांटासोम प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। अब मान लो कि हमने एक क्वांटासोम को बाहर निकाल लिया, ठीक है, मैंने ये क्या किया, एक क्वांटासोम को बाहर निकाल लिया, ठीक है। ये देखो मैं दिखा दे रहा हूं यहाँ पे, मैंने यहाँ पे क्वांटासोम को बाहर निकाल लिया, ठीक है। इसमें बच्चे कई तरह के पिगमेंट मॉलिक्यूल्स होते हैं, ठीक है, कई तरह के डिफरेंट तरह के पिगमेंट मॉलिक्यूल्स होते हैं। और ये जो पिगमेंट मॉलिक्यूल्स होते हैं वो कितने होते हैं, अगर एक क्वांटासोम की बात करें बच्चे तो आपके पिगमेंट मॉलिक्यूल्स जो होते हैं, ठीक है, अगर वन क्वांटासोम की बात करें, ठीक है, वन, अगर क्वांटासोम की बात करें हम लोग, तो एक क्वांटासोम में आपका कम से कम, ठीक है, एक क्वांटासोम में बच्चे आपका कम से कम चार सौ पिगमेंट होता है, ठीक है, फोर हंड्रेड पिगमेंट होते हैं, ठीक है, पिगमेंट्स होते हैं। आउट ऑफ देम चार सौ में से बच्चे ढाई सौ तो सिर्फ क्लोरोफिल ही होता है, चार सौ में से आपका ढाई सौ तो सिर्फ क्लोरोफिल ही होता है, ठीक है। अगर मान लो कि मैंने यहाँ पे एक स्ट्रक्चर बना दिया, ठीक है, मैंने यहाँ पे एक स्ट्रक्चर बना दिया बच्चे, ठीक है, ये देखो यहाँ पे मैंने, यहाँ पे एक रिएक्शन सेंटर भी होता है जिसको हम लोग बोलते हैं क्लोरोफिल ए, ठीक है। ये हो गया आपका एक क्वांटासोम का बना दिया मैंने, अक्वांटासोम, ठीक है, अक्वांटासोम मैंने बना दिया। यहाँ पे देखो, यहाँ पे आपका एक क्लोरोफिल ए का स्ट्रक्चर भी है, दिख रहा है ना, यहाँ पे आपका एक क्लोरोफिल ए का स्ट्रक्चर भी है। अब देखो यहाँ पे जब लाइट एनर्जी आएगी, मान लो कि यहाँ पे सन है, कि यहाँ पे मैंने मान लिया लाइट है, ठीक है, सन से क्या आ रहा है, एनर्जी, ठीक है बच्चे। तो ये पिगमेंट मॉलिक्यूल्स क्या करेंगे, इस एनर्जी को कैप्चर कर लेंगे। पिगमेंट मॉलिक्यूल्स ने इस एनर्जी को क्या कर लिया, कैप्चर कर लिया। उसके बाद ये दूसरे को ट्रांसफर कर दिया, फिर तीसरे को ट्रांसफर कर दिया, इस तरह से ये फिर क्लोरोफिल ए को दे देते हैं, ठीक है, फिर क्लोरोफिल ए को फाइनली दे देते हैं। क्लियर है बच्चे? तो इस तरह से इस तरह के ट्रांसफर को हम लोग बोलते हैं रेजोनेंस ट्रांसफर, ठीक है। इस तरह के ट्रांसफर को क्या हम लोग बोलते हैं, रेजोनेंस ट्रांसफर, ठीक है, ठीक है। तो इस तरह के ट्रांसफर को हम लोग क्या बोल देंगे बच्चे, रेजोनेंस ट्रांसफर, ठीक है। अब देखो बच्चे, ये आपका बीच में क्या है, क्लोरोफिल ए को हम लोग बोलते हैं रिएक्शन सेंटर। क्लोरोफिल ए को क्या बोल देते हैं हम लोग, रिएक्शन सेंटर बोल देते हैं, ठीक है बच्चे। अब ये जो है आपके, ये जो रेड से मैं शो कर रहा था, ये क्या हो गया आपके, ये पिगमेंट मॉलिक्यूल्स, ठीक है। मैंने कितना वक्त बताया था पिगमेंट मॉलिक्यूल्स को, पिगमेंट मॉलिक्यूल्स हो गया ये, ठीक है। पिगमेंट मॉलिक्यूल्स में डिफरेंट तरह के पिगमेंट्स आ जाते हैं बच्चे, जैसे आपका हो गया कैरोटीनॉइड्स, ठीक है, कैरोटीनॉइड्स हो गया, जेंथोफिल हो गया बच्चे, ठीक है, जेंथोफिल हो गया, फाइकोबिलिन्स हो गया, जेंथोफिल हो गया, फाइकोबिलिन्स हो गया, ठीक है, और आपका हो गया क्लोरोफिल, फाइकोबिलिन्स हो गया और हो गया क्लोरोफिल ईटीसी, ठीक है बच्चों। अब देखो जो पिगमेंट मॉलिक्यूल है, ठीक है, ये जो पिगमेंट मॉलिक्यूल है इसको हम लोग बोलते हैं एसेसरी पिगमेंट, ठीक है। पिगमेंट मॉलिक्यूल को हम लोग क्या बोल देंगे बच्चे, इसको एसेसरी पिगमेंट बोल देते हैं इसको हम लोग, ठीक है। और या फिर हम लोग इसको बोल देते हैं बच्चे एंटीनी पिगमेंट, क्या बोल देते हैं हम लोग इसको, एंटीनी पिगमेंट, ठीक है, एसेसरी पिगमेंट और एंटीनी पिगमेंट, ठीक है। या फिर इसको हम लोग बोल सकते हैं बच्चे लाइट हार्वेस्टिंग कॉम्प्लेक्स, एलएचसी भी बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं हम लोग इसको, एलएचसी, यानी कि लाइट हार्वेस्टिंग कॉम्प्लेक्स भी बोल सकते हैं, ठीक है। और लाइट हार्वेस्टिंग जो कॉम्प्लेक्स होता है, एलएचसी जो होता है बच्चे, ठीक है, एलएचसी जो होता है, एलएचसी, ठीक है, एलएचसी बना होता है हंड्रेड, हंड्रेड ऑफ पिगमेंट मॉलिक्यूल्स, ठीक है, सौ से ज्यादा बच्चे पिगमेंट मॉलिक्यूल्स का बना होता है, ठीक है, प्लस प्रोटीन्स, और किसका, प्लस प्रोटीन्स का बना होता है। क्लियर है इतना, इतना क्लियर है बच्चे? अगर इतना क्लियर है तो कमेंट बॉक्स में जरा वाई लिख दो। अगर इतना क्लियर है बच्चे आपको तो कमेंट बॉक्स में जरा वाई लिख दो। अगर इतना आपको क्लियर है बच्चे तो कमेंट बॉक्स में जरा वाई लिख दो एक बार। अगर इतना क्लियर है बच्चे आपका तो कमेंट बॉक्स में जरा वाई लिख दो। चलो बहुत बढ़िया बच्चे, बहुत ही अच्छा, बहुत ही बेहतरीन। अब देखो बच्चे यहाँ पे, अब मैं आप लोगों को बता देता हूँ, देखो यहाँ पे मान लो कि पी एस फर्स्ट है, ठीक है, यहाँ पे क्या है आपका पी एस फर्स्ट, ठीक है। पी एस फर्स्ट मैंने क्या बताया था आपका पी सेवन हंड्रेड, ठीक है, पी सेवन हंड्रेड की बात कर रहा हूं मैं, ठीक है। तो पी एस फर्स्ट जो होता है यानी कि फोटो सिस्टम फर्स्ट, ठीक है, ये बना होता है बच्चे दो चीजों का, एक तो हो गया आपका रिएक्शन सेंटर, एक तो हो गया आपका रिएक्शन सेंटर जो कि क्या है आपका पी सेवन हंड्रेड है, और दूसरा क्या हो गया बच्चे आपका एल एच सी हो गया, एल एच सी फर्स्ट, ठीक है। एल एच सी फर्स्ट में क्या क्या आ गया आपके, एल एच पी आ गया। एल एच पी क्या होता है बच्चे, लाइट हार्वेस्टिंग प्रोटीन। एल एच पी क्या होता है, लाइट हार्वेस्टिंग प्रोटीन, ठीक है, sorry light harvesting pigments, L H, L H P क्या हो गया बच्चे, लाइट हार्वेस्टिंग पिगमेंट हो गया, ठीक है, लाइट हार्वेस्टिंग पिगमेंट्स, ठीक है। और आपका ये किसमें हो गया आपका, यहाँ पे, यहाँ पे मैंने इसको भी इंक्लूड कर दिया प्रोटीन्स भी, ठीक है। अब देखो, अब मैं पी एस सेकंड की बात कर लेता हूँ, यहाँ पे पी एस सेकंड की बात कर लेता हूँ बच्चे। पी एस सेकंड क्या है आपका, इसमें देखो क्या आ जाएगा, इसमें तो आपका एक आ जाएगा बच्चे रिएक्शन सेंटर, इसमें आपका एक क्या आ गया रिएक्शन सेंटर। रिएक्शन सेंटर में कौन सा आ जाएगा, पी सिक्स एटी आ जाएगा, क्लियर है, इसमें आ जाएगा आपका पी सिक्स एटी, ठीक है। अब आ जाएगा इसमें बच्चे L H C, L H C second की अगर हम लोग बात करें, एल एच सी सेकंड में दो चीजें आ जाती हैं, एक आ जाएगा आपका L H P light harvesting protein plus आपका प्रोटीन्स आ जाता है, ठीक है, light, light harvesting pigments plus proteins, ठीक है, उससे क्या बन गया आपका एल एच सी सेकंड बन गया। तो इस तरह से हम लोग रिएक्शन सेंटर और एल एच सी को डिफाइन करते हैं, क्लियर है। अगर बच्चे हम लोग बात करें एल एच सी और रिएक्शन सेंटर में डिफरेंस क्या है, ठीक है, L H C, L H C को हम लोग बोल देते हैं एंटीनी, ठीक है, और आपका क्या रिएक्शन सेंटर, रिएक्शन सेंटर, ठीक है। जो एल एच सी होता है बच्चे, ये absorption of light energy and transfer light energy to the reaction centre, ये क्या करेगा बच्चे, एब्जॉर्ब करेगा किसको, लाइट एनर्जी को, ठीक है, और फिर आपका ये ट्रांसफर करेगा बच्चे लाइट एनर्जी को टू द रिएक्शन सेंटर। यहां से क्या कर दिया इसने, ट्रांसफर कर दिया रिएक्शन सेंटर पे, क्लियर है। अब देखो रिएक्शन सेंटर क्या करेगा, रिएक्शन सेंटर रिलीज करेगा इलेक्ट्रॉन को। ये क्या करता है बच्चे, रिएक्शन सेंटर रिलीज करता है इलेक्ट्रॉन को। इसका एग्जाम्पल हो जाएगा रिएक्शन सेंटर का बच्चे क्लोरोफिल ए। क्या हो गया, क्लोरोफिल ए, ठीक है। अगर हम लोग बच्चे ग्रीन प्लांट्स की बात करें, ठीक है, अगर हम लोग ग्रीन प्लांट्स की बात करें तो इसमें दो रिएक्शन सेंटर होता है। क्या होता है इसमें, टू रिएक्शन सेंटर होते हैं इसमें, ठीक है। कौन कौन से बच्चे दो रिएक्शन सेंटर, एक तो हो गया आपका पी एस फर्स्ट और दूसरा हो गया बच्चे आपका पी एस सेकेंड, ठीक है। अब देखो अगर हम लोग प्रोकैरियोट्स की बात करें, इन फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया, जो फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया होते हैं बच्चे, उसमें बी एट नाइनटी पाया जाता है, ठीक है, रिएक्शन सेंटर। क्लियर है इतना, इतना क्लियर है बच्चे? अगर इतना क्लियर है तो जरा कमेंट बॉक्स पे वाई लिख दो। अगर इतना आपका क्लियर है तो कमेंट बॉक्स पे आप एक बार वाई लिख दीजिए। अगर बच्चे आपका इतना क्लियर है तो कमेंट बॉक्स पे वाई लिख दो, ठीक है। हरे कृष्णा। अब चलो बच्चे एक बार मैं फंक्शन आपसे डिस्कस कर लेता हूं, ठीक है। थोड़ा सा हम लोग फंक्शन डिस्कस कर लेते हैं Chloroplast का।
ठीक है, फंक्शन वगैरह डिस्कस कर लेते हैं, या फिर आप बताओ तो फंक्शन वगैरह मैं कल डिस्कस करूँ, ठीक है, बाद में डिस्कस करूँ सेकेंड क्लास में, ठीक है, क्योंकि आज मेरे ख्याल से टाइम हो चुका है, ठीक है। मैं आप लोग सभी से अब अलविदा लेता हूँ बच्चे, ठीक है। हम फिर मिलेंगे एक नए दिन के शुरुआत के साथ कल फिर, ठीक है बच्चे। Thank you so much. बस हम थोड़ा सा पार्ट बता करके आपको माइटोकॉन्ड्रिया शुरू कर देंगे। क्लियर है बच्चे? ये मेरा कोड है MD100, इसे यूज़ करो, 10% आप डिस्काउंट पा जाओगे, ठीक है। और जितने भी बच्चे जुड़े हुए हैं मुझसे, ठीक है, आप सभी बच्चे, आपको क्या करना है, टेलीग्राम ऐप पे जाना है, ठीक है, टेलीग्राम ऐप पे जाना है आपको। यहाँ पे आपको सर्च करना है बच्चे at the rate Mayur Dubey NEET, ठीक है। यहाँ पे क्या सर्च करोगे आप, at the rate Mayur Dubey NEET, ठीक है। इसे जल्दी से जल्दी आप जाकर के ज्वाइन कर लो, क्लियर, ठीक है, ज्वाइन कर लो बच्चे, ठीक है। चलो, good bye, take care, sweet dreams, take care and happy Diwali to all. ठीक है बच्चे।